Hi guys, welcome to M B's Mancave. Recently मैंने अभी एक वीडियो बनाया था top five over hyped overrated whiskies के बारे में। आप लोगों ने में से ज़्यादातर लोगों ने काफ़ी पसंद किया वो वीडियो और मेरी जो राय है उससे अग्री भी करा। बट अगर देखा जाए जिन फाइव विस्कीज़ के बारे में मैंने बताया था, they are extremely popular whiskies. जो नाम है उनका वो सिर्फ विस्की पीने वाले नहीं बल्कि जो नहीं भी पीते वो भी जानते हैं। तो जब कोई आप वाइन शॉप पर जाते हो और आप कोई नया नाम देखते हो तो उससे ज़्यादा बेटर समझते हो कि जिन जिस नाम को आप ट्रस्ट करते हो, जिसे आपने ट्राई किया हुआ है, उसी के साथ जाना चाहिए। And that is fine because मैंने बताया था उस वीडियो में कि जिन विस्कीज़ का मैंने नाम लिया है वो बिल्कुल भी बुरी विस्कीज़ नहीं है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि बुरी विस्कीज़ हैं, they are all good whiskies, but because of these popular names लोग नई चीज़ों को ट्राई नहीं करते हैं। वो सोचते हैं कि नई चीज़ों में पैसे क्यों खर्च करना, ये वाली अच्छी है तो इसी के साथ रहते हैं। तो इसीलिए आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा फाइव अंडररेटेड विस्कीज़ के बारे में। ऐसी विस्कीज़ जिनके बारे में शायद आपने सुना होगा, जिनके बारे में शायद आप जानते हैं, but because of some popular names आप उन विस्कीज़ को ज़्यादा ट्राई नहीं करते। And I will give you five whiskies in different price ranges. I am pretty sure कि इन विस्कीज़ के बारे में आप लोगों ने डेफिनेटली सुना होगा, बट जब बात आती है खरीदने की, ट्राई करने की, तो इस विस्की को छोड़ के किसी और विस्की को ही आप पकड़ोगे। But I would definitely recommend कि जब आप नेक्स्ट टाइम जाते हो वाइन शॉप में, then try one of these whiskies. और दोस्तों आज के वीडियो को स्पॉन्सर करने के लिए मैं thanks बोलना चाहता हूँ शिवराज म्हात्रे जी को। शिवराज म्हात्रे जी हमारे चैनल को बहुत टाइम से सपोर्ट कर रहे हैं, so thank you Shivraj ji. And because of the support, because of the sponsorships, मैं आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस ला पा रहा हूँ पिछले कुछ हफ्तों से, और आने वाले भी कुछ हफ्तों में I am going to bring some amazing videos for you guys, so watch out. But उससे पहले आप चेक करिए शिवराज म्हात्रे जी की बुक को, क्योंकि एक बहुत अच्छे फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं वो, और उन्होंने बुक लिखी है simple logic for share market. और इस बुक से वो समझाते हैं कि कैसे आप भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर हैं और शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए इंटरेस्टेड हैं, then you should start with this book, क्योंकि इस बुक को पढ़ने के बाद आपके जो कंसेप्ट्स हैं, जो स्ट्रैटेजीज हैं आपको यूज़ करनी चाहिए शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट के लिए, वो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। एक ई बुक है जिसे hindi और इंग्लिश दोनों में लिखा है उन्होंने, अमेजॉन पर अवेलेबल है, तो आप इसे अपने मोबाइल पर डाउनलोड कर सकते हैं and you can read it as per your convenience. बहुत ही नॉमिनल प्राइस है, forty nine rupees only, so you don't need to spend lot of money to start your investment journey. तो जाइए जाके चेकआउट करिए बुक को, simple logic for share market, the link is in the description. सबसे पहली विस्की जो मैंने आप लोगों को बताई थी अपने पिछले वीडियो में, Blenders Pride is a very overrated whisky, right. और मैंने बोला था कि कुछ और ट्राई करो, लेकिन उसके बाद बहुत सारे मैसेजेस आए मुझे इंस्टाग्राम पर, कमेंट्स में कि if not Blenders Pride then who, I mean what.
और I would probably से कि जैसे मैंने बताया that Blenders Pride is not a bad whisky, अगर आपको पसंद है it's really a good option, but according to me Blenders Pride के अलावा बहुत सारे अच्छे ऑप्शंस हैं जो आपको ट्राई करने चाहिए। सिर्फ वही एक अच्छी विस्की नहीं है। अगर मुझसे एक विस्की पूछा जाए then I will probably name Mackintosh. Oaksmith भी ले सकता था, but Oaksmith I would not say कि अंडररेटेड है because already बहुत पॉपुलर हो रही है, जबकि हर जगह पे अवेलेबल भी नहीं है। बट मैकिनटॉश एक ऐसी विस्की है जिसे शायद लोग कहीं ना कहीं नज़रअंदाज कर देते हैं, एंड प्रॉब्ली because उसका जो टेस्ट प्रोफाइल है काफ़ी अलग है नॉर्मली जो हम पीते आ रहे हैं, जो विस्कीज इस प्राइस रेंज में अवेलेबल होती है, because in this whisky you are getting a smoky element, a peated whisky, जो नॉर्मली आपको इस प्राइस रेंज में कभी भी एक्सपेक्ट नहीं होती है। सो अकॉर्डिंग टू मी, अगर आप blenders pride पीते हैं और कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं जिसका टेस्ट काफ़ी अलग हो एट the same time अच्छी विस्की भी हो, then definitely try out Mackintosh from the house of Amrut, जिसका रिव्यू मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। Second whisky in terms of blended scotch, अगर हम बात करें ब्लेंडेड scotch व्हिस्कीज़ में बहुत सारे ऑप्शन हैं लोगों के पास और बहुत सारे कुछ पॉपुलर नाम भी हैं। Vat sixty nine का हमने नाम लिया था पिछले वीडियो में कि थोड़ी ओवर रेटेड विस्की है, बट उसके अलावा बहुत अच्छी विस्कीज़ भी हैं इस प्राइस रेंज में आपको मिल जाएंगी। बट कुछ ऐसी विस्कीज़ हैं जो अच्छी हैं, पॉपुलर भी हैं, बट उनकी पॉपुलैरिटी उन हद तक नहीं है, उस हद तक नहीं है जहाँ तक होनी चाहिए। जो hundred Pipers, teachers, Black Dogs को टक्कर देने वाली विस्कीज़ शायद ही नहीं बन पाती है। और फर्स्ट जो है इनमें से, जो सेकंड विस्की हमारी लिस्ट में और first in blended scotch, that is William Lawson. William Lawson I would probably say कि एक ऐसी विस्की है जिसमें कि बहुत कुछ ऐसा कोई खास नहीं है कि जैसे हमें अमेजिंग विस्की कह सकें। बट अगर हम बात करें एक ब्लेंडेड scotch विस्की की, एक budget introductory blended scotch whisky के बारे में, then I think William Lawson definitely meets all the criterias very very well. I think एक बहुत ही स्मूथ विस्की है, it has a nice buttery maltiness in that whisky. I think for the price एक बहुत अच्छी विस्की है, काफ़ी स्मूथ विस्की है। It has a nice buttery maltiness in it जो मुझे डेफिनेटली काफ़ी पसंद आई। एंड I definitely feel कि इस विस्की को थोड़ा ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिलनी चाहिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि पॉपुलर नहीं है, कुछ कुछ रीजन्स में काफ़ी पॉपुलर है, बट स्टिल अगर मैं ओवरऑल इंडिया की बात करूँ then I do feel that William Lawson deserves more credit. Third whisky in my list, another blended Scotch whisky, जिसके बारे में शायद इतनी बात नहीं होती है। हम लोग जब हम बात करते हैं Scotch whiskies bottled in Scotland तो रेड लेबल बैलेंटाइंस की बात होती है, बट कहीं ना कहीं जे एन बी विस्की ऐसी है जो जिसका जिसका डिस्कशन इस लिस्ट में नहीं आता है, and I am not really sure why. Again I would not say कि बहुत अमेजिंग विस्की है, बट I personally feel कि अगर हम एक लिस्ट बनाएं top whiskies in this price list, तो for me J and B will always be in that list because it is a pretty good whisky. एक दिन मैं कंपैरिजन करूंगा जे एन बी का with Ballantine's and Red Label और दूसरी और विस्कीज जो बॉटल्ड इन स्कॉटलैंड होके आती हैं, but as far as my experience goes, as far as my taste goes, I personally feel कि J and B whisky definitely सबसे बेटर जो ब्लेंडेड scotch विस्कीज हैं इन प्राइस रेंज में, उन सबको एक अच्छी टक्कर दे सकती है। So if you haven't tried then definitely try out J and B Rare. Fourth whisky in the list. अब जब बात आती है ओवररेटेड विस्कीज की, तो I think एक जो कंपनी है, एक जो ब्रांड है जिसे सबसे ज़्यादा सुनना पड़ता है, और वो है Johnnie Walker whiskies. And somewhere I do agree कि उनकी जो विस्कीज होती हैं थोड़ी ओवररेटेड होती है, थोड़ी ओवर प्राइस्ड भी होती हैं, स्पेशली uh, अगर हम अपर रेंज की बात करें। But I think there is one whisky from Johnnie Walker which doesn't deserve that kind of blame, और वो है johnnie walker green label. मैं सोच रहा था कि johnnie walker ग्रीन लेबल या डबल ब्लैक, दोनों में से किसको इस लिस्ट में डाला जाए, because दोनों ही अच्छी विस्कीज हैं। बट I somewhere feel कि ग्रीन लेबल को थोड़ा ज़्यादा अंडररेटेड माना जाता है, because ज़्यादातर लोग इसके बारे में बात नहीं करते, and I am not really sure why, because Johnnie Walker Green Label is not only one of the best from that lineup but one of the best blended malt that you can get in the market. A blended malt whisky, यानी कि सिर्फ और सिर्फ malt से बनी है, and fifteen years age statement के साथ ये whisky आती है। एंड I personally feel कि अगर इसको मैं एक सेंटेंस में डिस्क्राइब करूँ आप लोगों के लिए, तो I would probably say monkey shoulder का डैडी। यस, मंकी शोल्डर से थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, but at the same time it also gives you that fifteen years age statement. I feel that in terms of taste it is one of the best best Scotch whiskies जो मैंने टेस्ट करी हूँ, specially in this price range, medium price range जो होती है। I feel that it is just a remarkable whisky. But I don't know why कि लोग johnnie walker ब्लैक के बाद सीधा गोल्ड पर आ जाते हैं, प्लेटिनम पर आ जाते हैं और फिर ब्लू लेबल, बट ग्रीन कहीं ना कहीं मिस आउट हो जाती है। And I don't know why. It is a much better whisky than platinum या gold label. And for me I would say कि अगर एक अंडररेटेड विस्की है johnnie walker के लाइफ लाइनअप में, then that has to be Green Label. और अगर आपने नहीं ट्राई करी अभी तक, then definitely try. Don't buy gold label, buy Green Label. और आप लोग, I am telling you कि रिग्रेट नहीं करोगे। Fifth whisky in the list, and that is my personal pet peeve कि जब भी लोग बात करते हैं सिंगल मॉल्ट्स के बारे में, specially the entry level single malts, तो लोग ग्लेंस में ही अटक जाते हैं। लेकिन वो ग्लेंस में भी जो अटकते हैं वो सिर्फ ग्लेन फिडिक और ग्लेन लिविट ही होता है। लेकिन जो थर्ड ग्लेन है, जो मोर इम्पोर्टेंट ग्लेन है, and I feel that the better Glen है, ग्लेन मोरेंजी टेन।
उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करते। I personally feel that Glenmorangie is a much more superior whisky than other single malts जो इस प्राइस रेंज में अवेलेबल है। If you like whiskies that are not smoky, that provide you with a bit of bit of depth, bit of, with a bit of complexity, then I'm telling you that there is nothing better than Glenmorangie ten that you can get in this price range. One of my favorite whiskies, I think पिछले एक साल में जो मैंने सबसे ज़्यादा whiskies P होगी उसमें से Glenmorangie एक होगी, because I always keep a bottle in my bar and I love drinking Glenmorangie. And I'm telling you, next time जब आप वाइन शॉप में जाते हैं और कोई single malt खरीदना चाहते हैं, don't go for the usual Glens, go for Glenmorangie and you will love the taste. So दोस्तों, ये था हमारा आज का video top five underrated whiskies के बारे में। कैसा लगा मुझे आप लोगों को बताइए। लाइक करिए वीडियो को अगर पसंद आया है तो, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, चैनल पर सब्सक्राइब भी करिए। मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए पियो पैच पियो।